ओम जय श्री हरि। आइए श्रवण करते हैं Vijaya Ekkadashi Vrat Katha, जिसके श्रवण से जीवन में मिलती है सफलता। फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को ये व्रत किया जाता है। इससे घर में धन धान्य सुख समृद्धि की वृद्धि होती है, जीवन में सफलता भी प्राप्त होती है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने जब अपने माता पिता के वचनों का पालन करते हुए वनवास की यात्रा की और जब सीता का हरण हुआ, सीता की खोज करते हुए बानर भालुओं के साथ पर वो समुद्र तट पर पहुँचे तो फिर उन्हें समझ नहीं आ रहा था कैसे पार करें ये समुद्र। यद्यपि वो परब्रह्म परमात्मा थे, लेकिन हम जीवों के कल्याण के लिए उन्होंने शिक्षा दी और फिर वहाँ पर ऋषियों मुनियों से पूछा। ऋषि मुनियों ने बताया कि तुम फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत करो, जिससे तुम्हें सफलता प्राप्त होगी। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने समुद्र तट से पूर्व ही विजया एकादशी, जो कि फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष में आती है, व्रत किया, बानर भालुओं के साथ में पूजन किया। इससे भगवान श्री राम न केवल पुल बना पाए, बल्कि उन्होंने रावण को मारकर और सीता की प्राप्ति की और राजा बने। जीवन में सुख समृद्धि शांति के लिए इस दिन अवश्य ही भगवान श्री हरि की पूजा करनी चाहिए। 27 फरवरी को पड़ रही है इस दिन एकादशी। तो आप सभी भी भगवान श्री हरि की प्रसन्नता के लिए, उनकी कृपा प्राप्ति के लिए अवश्य ही यह व्रत करें। प्रातःकाल उठें, संकल्प लें, धूप दीप नैवेद्य, फल फूल मिष्ठान आरती वंदन इत्यादि से भगवान को प्रसन्न करें। दिन भर निराहार रहे ना हो सके तो फिर फलाहार करें और भगवान का व्रत करें। रात्रि में कुछ समय अवश्य ही जागरण करें, भगवान के नाम का कीर्तन करें। प्रातःकाल स्नान करके ब्राह्मणों को कुछ दान दे करके भोजन कराकर या भोजन देकर सीधा और फिर पारण करें। इससे भगवान श्री हरि अवश्य ही प्रसन्न होंगे। जय श्री हरि।